गाइस, अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं और कंटेंट लिखने के लिए ai का यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप ai content को human written text में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब देखो, अगर आप किसी भी ai टूल का यूज करके या चैट जीपीटी का यूज करके कंटेंट लिखोगे तो वो कंटेंट आपका रैंक नहीं करेगा, क्योंकि गूगल का सिस्टम बहुत एडवांस है, ai content को बहुत ही आसानी से डिटेक्ट कर लेता है। लेकिन आज मैं आपको जिस टूल के बारे में बताने वाला हूँ उसमें बस आपको अपने कंटेंट को पेस्ट करना है और Humanize पर क्लिक करना है और देखते ही देखते वन क्लिक में आपका कंटेंट human written text में कन्वर्ट हो जाएगा। ये सब आप कैसे कर सकते हैं इसकी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो सबसे पहले हम चैट जीपीटी का यूज करके कंटेंट लिखेंगे और उसके बाद हम कुछ ai टूल्स का यूज करके ये चेक करेंगे कि हमने जो कंटेंट लिखा है वो कितने परसेंट ai generated है। एंड उसके बाद मैं आपको उस टूल के बारे में बताऊंगा जो आपके ai content को human written text में कन्वर्ट कर देगा। तो चलिए चैट जीपीटी का यूज करके कंटेंट लिख लेते हैं। तो जिस टॉपिक पर हम कंटेंट लिखने वाले हैं उसका नाम है ChatGPT uses in content writing. तो ये कमांड हम चैट जीपीटी को देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आर्टिकल इसने लिख कर दे दिया है हमें। इसी तरह से आप किसी भी टॉपिक पर आर्टिकल लिखवा सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस पूरे कंटेंट को हम कॉपी कर लेंगे और ai डिटेक्टर टूल का यूज करके चेक करेंगे। अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे ai डिटेक्टर तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ai डिटेक्टर टूल मिल जाते हैं जिनका यूज करके आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बेसिकली तीन टूल्स का यूज करने वाले हैं। फर्स्ट नंबर पर हमारा जो टूल है उसका नाम है क्विलबोट। तो यहाँ पर आपको उस कंटेंट को पेस्ट करना है एंड एनालाइज text पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो कंटेंट है वो 100% ai generated है। यहाँ पर आप अपने कंटेंट को चेक कर सकते हैं। सेकंड नंबर पर हमारा जो टूल है उसका नाम है कॉपीलिक्स। यहाँ पर भी आपको अपने कंटेंट को पेस्ट करना है। तो कंटेंट को हमने पेस्ट कर दिया है। अब आपको स्कैन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है। गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ai content डिटेक्टेड। इसका मतलब ये जो कंटेंट है वो ai generated है। एंड थर्ड नंबर पर हमारा जो टूल है उसका नाम है स्क्रिबर। इसमें भी आपको अपने कंटेंट को पेस्ट करना है और उसके बाद आपको एनालाइज text पर क्लिक करना है। एंड इसमें भी आप लोग देख सकते हैं हमारा जो कंटेंट है वो 100% ai generated है। तो इस तरह से आप अपने कंटेंट को चेक कर सकते हैं कि वो कितने परसेंट ai generated है। अगर आपका कंटेंट 50% से ज्यादा ai generated है तो गूगल आपके कंटेंट को रैंक नहीं करेगा। अगर आपको रैंक करवाना है तो उससे आपको human text में कन्वर्ट करना होगा। तो फाइनली अब हम बात करते हैं उस टूल के बारे में जिसका यूज करके आप ai content को human text में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस टूल का नाम है TenorshareAiBypass। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ सकते हैं। यहाँ पर आपको ai डिटेक्टर भी मिल जाता है जिससे आप अपने कंटेंट को चेक कर सकते हैं। लेकिन हमने अपने कंटेंट को पहले से चेक कर लिया है। चेक करने के बाद आपको humanize ai पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपने उस कंटेंट को पेस्ट करना है जिससे आप human written text में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने कंटेंट को पेस्ट कर दिया है। इसके अंदर आपको तीन मोड मिलते हैं, फास्ट, बैलेंस और अल्ट्रा इनहेंस। आपको इसे अल्ट्रा इनहेंस पर रखना है एंड humanize पर क्लिक करना है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ ही सेकंड में आपका जो ai text है वो human written text में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पर आप वर्ड्स भी देख सकते हैं, यहाँ पर वर्ड्स इंक्रीज हो गए हैं क्योंकि human written text में कन्वर्ट करने के लिए इससे कुछ चीजें ऐड करनी पड़ती है। एंड यहाँ पर नीचे आएंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने अभी जिस कंटेंट को humanize किया है वो human written text में कन्वर्ट हो गया है। यहाँ पर आपको नीचे 10 ai डिटेक्टर टूल मिल जाएंगे और इन सभी में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चेकिंग हो गई है और ये जो कंटेंट है वो 100% human written text है। लेकिन हम यहाँ पर नहीं रुकेंगे, हम एक बार और चेक करेंगे कि हमने जो कंटेंट जनरेट किया है वो humanize हुआ है या नहीं हुआ है। तो इस कंटेंट को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा और हम आ चुके हैं कॉपी लिंक्स के टूल पर। यहाँ पर हम उस कंटेंट को पेस्ट कर देंगे एंड कंटेंट को पेस्ट करने के बाद स्कैन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने पहले भी इसी टूल का यूज किया था जिसमें यहाँ पर ai generated दिखा रहा था और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं this is human text, मतलब हमारा जो कंटेंट है वो human text में कन्वर्ट हो गया है और अब ये कंटेंट गूगल में आसानी से रैंक कर जाएगा। तो इस तरह से आप ai content को human written text में कन्वर्ट कर सकते हैं और अपने आर्टिकल को रैंक करवा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना और इसी तरह के वीडियोज अगर आप और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।